हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर ट्रेजर f forte tablet के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम ट्रेजर f forte tablet के बारे में बात करते हैं। इस टैबलेट में बायोटिन, लाइकोपिन, क्रोमियम और म्योइनोसिटोल, एन एसिटाइल सिस्टीन और डी चिरो इनोसिटोल सामग्री शामिल है। यह ट्रेजर f forte tablet महिलाओं के लिए एक पोषण पूरक है जो मायो इनोसिटोल, एल मिथाइल फोलेट और विटामिन डी थ्री से समृद्ध है। यह पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जैसे पीसीओएस से पीड़ित महिलाओं के लिए एक आदर्श पूरक है। यह मासिक धर्म चक्र को विनियमित करने में मदद करता है और यह पीसीओएस से जुड़े लक्षणों को कम करता है, जैसे खालित्य और हर्सुटिज्म यानी चेहरे के बाल आदि। यह बांझपन के जोखिम को कम करता है। इसमें विटामिन डी थ्री इंसुलिन प्रतिरोध में सुधार करता है और इनोसिटोल डिंब ग्रंथि के कार्य का समर्थन करता है और मासिक धर्म चक्र को बहाल करने में मदद करता है। बायोटिन और लाइकोपिन एंटीऑक्सीडेंट है जो कोशिकाओं को मुक्त कणों यानी हानिकारक रसायनों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करते हैं और मायो इनोसिटोल और फोलिक एसिड ओवोल्यूशन और डिंब ग्रंथि के कार्य में सुधार करके गर्भाधान की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बायोटिन कुपोषण, तेजी से वजन घटाने, गर्भावस्था और दीर्घकालिक गर्भधारण के कारण होने वाली बायोटिन की कमी को पूरा करने में मदद करता है। और एन एसिटाइल सिस्टीन मुहासे, शरीर के वजन और महिलाओं की छाती, चेहरे और पीठ पर अवांछित बालों की वृद्धि को कम करने में मदद करता है। तो फ्रेंड, इस तरह से इसका उपयोग पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम यानी पीसीओएस के लक्षणों जैसे शरीर पर अत्यधिक बाल, अनियमित पीरियड्स और बांझपन को कम करने के लिए किया जाता है। यह इंसुलिन प्रतिरोध को बेहतर बनाने और हार्मोनल असंतुलन को नियंत्रित करने में काफ़ी मदद करता है। इस दवा को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में ही लेना चाहिए। गोली को एक गिलास पानी के साथ निगल लें, इसे तोड़ें, चबाएं या कुचलें नहीं। इस दवा के दुष्प्रभाव में मतली, सिर दर्द, दस्त, पेट खराब और गैस है। यदि ये दुष्प्रभाव बने रहते हैं और जल्द समाप्त नहीं होते हैं तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें, यदि आप कोई अन्य दवाइयाँ या आहार अनुपूरक ले रहे हैं तो दवा परस्पर क्रिया को रोकने के लिए अपने डॉक्टर को सूचित करना उचित है। साथ ही निर्धारित खुराक से अधिक न लें।
और इस बात का भी ध्यान दें कि इस दवा से कभी-कभी अस्थायी साइड इफ़ेक्ट के रूप में सिर दर्द हो सकता है। आपको इस तरह के दुष्प्रभाव से बचने के लिए बहुत सारे तरल पदार्थ पीने, बहुत अधिक शराब पीने से बचना चाहिए और आराम करने की सलाह दी जाती है। अगर सिर दर्द की स्थिति बनी रहती है तो आप डॉक्टर से सलाह लें। और ड्रग इंटरेक्शन से बचने के लिए आपको इस दवा का सेवन करते समय अन्य दवाओं पर भी ध्यान देना है कि आप कौन सी दवाएँ ले रहे हैं। इस दवा को लेने से पहले आप डॉक्टर से पूरी तरह से परामर्श कर लें।